इस भयंकर गर्मी में कई तरीके का शेक पीने का अपना ही मज़ा है तो आज चलिए फटाफट से बनाते हैं मुश्क मेलन का ये शेक, यानी कि खरबूजे का ये शेक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
खरबूजा शेक बनाने के लिए हमें चाहिए खरबूजा। तो मार्केट में जो भी खरबूजा आपको मिल जाए, जो भी खरबूजा पसंद आ जाए, वो आप लेकर के आए। वैसे तो खरबूजा यूँ ही खाने का अपना ही मज़ा है, लेकिन इसका शेक बनाकर पिया जाए तो ये तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो खरबूजा शेक बनाने के लिए हमें खरबूजा को धुल लेना है और ये जो इसका ऊपरी का हिस्सा है इसे चाकू से हम काट कर हटा देंगे। बिल्कुल थोड़ा सा ही काटना है, यानी कि खरबूजे का ऊपरी हिस्सा थोड़ा सा ही बस इसे निकाल कर अलग कर देना है। और चम्मच की सहायता से इसके सारे बीज भी हम हटा देंगे। चम्मच से सारे बीज बहुत ही आसानी से निकल आएंगे। और जो ये खरबूजे का पल्प है इसे भी हमें चम्मच से खुरच कर ही निकालना है। आप चाहें तो इसे चाकू से भी निकाल सकते हैं, लेकिन चम्मच से बहुत ही आसानी से बहुत ही बढ़िया से निकल आता है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से चम्मच से सारा पल्प बड़ी ही आसानी से निकाल लेंगे और थोड़ा इसका मोटा भाग ही हमें छोड़ देना है ताकि ये खरबूजा शेक जब हम उठाएं तो बड़े ही आसानी से हमारे हाथ में ये टिक जाए, नहीं तो ये ना पतला सा छिलका आप छोड़ेंगे तो ये तो फिर इधर उधर जाके गिर ही जाएगा। तो ये देख सकते हैं आप, हमने सारा पल्प निकाल लिया और थोड़ा मोटा सा इसका छिलका हमने छोड़ दिया है। इस पल्प को हम डालेंगे मिक्सी के जार में। एक गिलास के करीब दूध डालेंगे। अगर आप इसको ज़्यादा गाढ़ा रखना चाहते हैं तो दूध कम डालें। थोड़ी सी चीनी डालेंगे, आपको जितना मीठा पसंद हो उतनी चीनी डाल सकते हैं। ठंडा करने के लिए इसमें हम आइस क्यूब डालेंगे। जितना ठंडा रहेगा ये शेक उतना ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और इसे हम एकदम बारीक पीस लेते हैं। और ये दो मिनट में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एकदम ठंडा ठंडा सा मुस्क मेलन का ये शेक बन करके तैयार है। इसे हम सर्व करेंगे। जो हमने खरबूजे का पल्प निकाला था उसी में। इसमें हम थोड़ी सी आइस क्यूब और डाल देते हैं। ये शेक को और ज़्यादा ठंडा कर देगा और पीने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो आप चाहे इस शेक को ऐसे ही सर्व कर सकते हैं, ऐसे भी पीने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। लेकिन हम इसे थोड़ा अलग तरीके से सर्व करेंगे। जो हमने खरबूजे का ऊपरी हिस्सा हटाया था उसको हम साइड में लगा देंगे और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नारियल बुरादा, थोड़ी सी नारियल के स्लाइस डालेंगे, जो कि ये देखने में अच्छा लगेगा और पीने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ा देता है। तो थोड़े से नारियल के स्लाइस ज़रूर डालें। थोड़ी सी टूटी फ्रूटी डाल देंगे, जो कि देखने में और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो मैंने इसमें रेड और ग्रीन कलर की टूटी फ्रूटी का यूज किया है। आप चाहें तो इसमें थोड़े से पिस्ता डाल सकते हैं या खजूर डाल सकते हैं। ये शेक बनाकर अगर आप बच्चों को देंगे तो आपको उन्हें कहना भी नहीं पड़ेगा, वो इसे बड़े ही शौक से पियेंगे। तो इस भयंकर गर्मी में इस तरीके से मुस्क मेलन का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एकदम ठंडा ठंडा सा ये शेक बनाकर पिए, एंजॉय करें और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये शेक कैसा लगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।